हाय फ्रेंड्स, मैं परविंदर खारी और आज जो मैं गेम आपके लिए लाया हूँ ये खेली गई थी गैरी कास्परोव और व्लादिमीर Kramnik के बीच। 1994 की ये गेम नोवगोरोड रशिया में खेली गई थी। गेम शुरू की गैरी कास्परोव ने e4 के साथ, c5 Sicilian defence, knight c3, knight c6, knight at g goes to e2, knight f6, d4। Kramnik ने यहाँ ओपन सिसिलियन खेला c takes d4 करके, knight takes d4, e5, knight b5 और यहाँ गेम Sveshnikov Variation की तरफ ट्रांसपोज हो गई। D6, bishop g5, knight को पिन किया, a6, night पर अटैक, नाइट को यहाँ से हटाना पड़ेगा, नाइट a3, b5 और अब यहाँ ये क्लियर है कि नेक्स्ट मूव में ब्लैक इस b pawn को आगे बढ़ेगा। तो यहाँ कास्परोव ने पहले किया नाइट d5, f6 square के पिन नाइट पर प्रेशर बढ़ाया, उसका डिफेंस ब्लैक ने किया बिशप e7 करके, bishop takes f6, bishop takes f6, c3, a3 knight जो एक कोने में रखा हुआ है उसके लिए पहले से ज़्यादा बेटर स्क्वायर को खोला। ब्लैक ने अब कैसल किया, knight c2, rook b8। Kramnik का ये मूव थोड़ा ऑकवर्ड है, शायद ये मूव क्रेमनिक ने a4 pawn बढ़ने की थ्रेट को देखते हुए किया होगा, क्योंकि अब अगर आगे वाइट ने a4 pawn बढ़ा तो b takes a4, rook takes a4 और इसके बाद ब्लैक के रुक की एंट्री सीधा सेकंड रैंक में हो जाएगी। लेकिन यहाँ वाइट ने ज़्यादा एग्रेसिव मूव खेलते हुए किया h4। Friends, यहाँ ये h4 move white की स्ट्रेटजी को बहुत एक्सप्लेन करता है। अगर ब्लैक ने इस h pawn को लिया तो उसके बाद वाइट को h file open मिल जाएगी, लेकिन वाइट ऐसा कभी नहीं चाहेगा। और दूसरा फायदा वाइट को h pawn बढ़ने के बाद उसका g5 square बिल्कुल सिक्योर हो गया है। अब यहाँ बिशप इस g5 pawn पर नहीं आ सकता और ब्लैक बहुत आराम से क्वीन साइड कैसलिंग कर लेगा। और यहाँ ब्लैक के लिए काफ़ी देर से ये d5 का नाइट एक सिरदर्द बना हुआ है। यहाँ इस नाइट को एलिमिनेट करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन जो क्रेमनिक ने इस नाइट को हटाने के लिए मूव चला वो काफ़ी ऑकवर्ड है। यहाँ ब्लैक ने किया नाइट e7, white को एक मौका मिला, knight takes f6 check, g takes f6 और ब्लैक का किला टूट गया। यहाँ अब कास्परोव ने किया क्वीन d2 और वाइट की सारी स्ट्रेटेजी समझ में आने लगी। वाइट यहाँ क्वीन साइड कैसलिंग की प्रिपरेशन में है और उसकी क्वीन h6 square पर जाने को बिल्कुल तैयार है। अगला मूव क्रेमनिक ने चला bishop b7, e4 pawn पर अटैक, उसका defence bishop d3, d5, e takes d5, queen takes d5 और अब कास्परोव ने लॉन्ग कैसलिंग की और अपने a2 pawn को छोड़ दिया। यहाँ ब्लैक ने किया e4, bishop पर अटैक, बिशप e2 और अब यहाँ ब्लैक ने क्वीन एक्सचेंज ना करके a2 pawn को लिया, क्वीन h6, f6 pawn पर अटैक, उसका डिफेंस ब्लैक ने किया क्वीन e6 करके, वाइट ने क्वीन को टारगेट किया नाइट d4 से, क्वीन b6, और अब वाइट ने ब्लैक के स्कैटर्ड पॉन स्ट्रक्चर का फायदा उठाना शुरू किया अपने रुक को h3 square पर ले जाकर। यहाँ वाइट का इरादा बिल्कुल साफ है, रुक को g3 square पर ले जाकर g7 square पर चेकमेट की थ्रेट देने की। ब्लैक ने किया king h8, bishop g4, rook g8। Friends, अब यहाँ कास्परोव ने कुछ ऐसा मूव चला जिसे कोई एक्सपेक्ट नहीं कर सकता। मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को पॉज करें और देखें कि क्या आपको वो मूव नज़र आता है। फ्रेंड्स, अगर आप उस मूव को समझ चुके हैं तो कंग्रेचुलेशंस। यहाँ कास्परोव ने किया नाइट e6 और नाइट e6 करने के पीछे उनकी प्लानिंग इस f pawn को लेने की है। ब्लैक के इस f pawn को ये क्वीन डिफेंड कर रही थी, इस क्वीन की डिफेंडिंग लाइन को इस नाइट ने कट कर दिया। यहाँ अब अगर ये नाइट ब्लैक ने f pawn से लिया f takes e6 करके, तो उसके बाद simple queen h6 check, rook g7 और उसके बाद रुक d7, और ये सिचुएशन ब्लैक के लिए बहुत भारी होगी। और अगर यहाँ इस सिचुएशन से ब्लैक ने किया क्वीन टेक्स f2 और f pawn को दूसरे एंगल से डिफेंड करने की कोशिश की, तो उसकी डिफेंडिंग लाइन को कट करने के लिए रुक f3, queen पर अटैक, और अगर इस रुक को ब्लैक ने यहाँ लिया e takes f3 करके, तो उसके बाद queen f6 check, rook g7, queen takes g7 check and mate. तो इन्हीं सब कैलकुलेशंस के बाद इस पोजीशन से यहाँ ब्लैक ने किया रुक g6, queen पर अटैक, क्वीन f4, रुक पर अटैक। यहाँ ब्लैक ने रुक को e8 square पर बचाया, रुक e8 करके। फ्रेंड्स, यहाँ ब्लैक एक बहुत बड़ी गलती कर गया। उसको यहाँ रुक e8 ना करके ब्लैक को यहाँ इस पोजीशन से करना चाहिए था बिशप d5। ऐसा करके सबसे पहले तो वो रुक के 8th rank में आने के किसी भी चांस को ख़त्म करता है, दूसरा अपने b8 के रुक को डिफेंड करता है। लेकिन यहाँ ये गलती क्रैमनिक से हो गई, उसने अपने रुक को e8 square पर भेजा। कास्परोव ने किया रुक d6, queen पर अटैक। फ्रेंड्स, आप देखिए कि पिछले 5 या 6 मूव से वाइट का नाइट यहाँ इस पॉन के ऊपर रखा हुआ है, लेकिन ब्लैक इस नाइट को नहीं ले पा रहा है। खैर फिलहाल तो कास्परोव ने क्रैमनिक की क्वीन पर अटैक किया है। क्रैमनिक ने इस अटैक का जवाब भी अटैक से दिया, नाइट d5 करके। और अगर कास्परोव ने यहाँ ये क्वीन एक्सचेंज एक्सेप्ट कर लिया होता रुक टेक्स b6 करके, तो उसके बाद knight takes f4, knight takes f4, rook takes g4, rook takes b7 और रुक टेक्स f4, और ये पोजीशन दोनों के लिए इक्वल होती। तो इसीलिए यहाँ इस पोजीशन से उसने किया h5। यहाँ क्रैमनिक ने इस क्वीन सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट किया, नाइट टेक्स f4 करके। फ्रेंड्स, अब आप आगे की गेम को बहुत ध्यान से देखिए। यहाँ कास्परोव ने अपनी क्वीन सेक्रीफाइस कर दी और क्रैमनिक की क्वीन लेने की उसे कोई जल्दी नहीं है। उसने अगला मूव चला h takes g5 और अपना रुक भी सेक्रीफाइस कर दिया। क्रैमनिक ने इस रुक सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट किया क्वीन टेक्स d6 करके। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ क्रैमनिक के पास काफ़ी ऑप्शंस थी। अगर इस पोजीशन से ब्लैक ने किया होता नाइट टेक्स h3, तो उसके बाद G takes f7, queen takes d6 and at last f takes e8 is equals to queen and check and mate, और ब्लैक की गेम यहीं खत्म हो जाती। और दूसरी ऑप्शन, अगर यहाँ ब्लैक ने किया होता f takes e6, तो उसके बाद rook takes h7 check, king g8 और रुक टेक्स b6, और ये सिचुएशन वाइट के लिए काफ़ी फेवरेबल होती। लेकिन यहाँ इस सिचुएशन से ब्लैक ने इस रुक सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट किया, क्वीन टेक्स d6, और ब्लैक को यहाँ अपॉर्चुनिटी मिल गई इस गेम को डोमिनेट करने की। उसने किया rook takes h7 check, king g8। Friends, महान खिलाड़ियों की यही निशानी होती है। ये पूरा कॉम्बिनेशन शायद 8 या 9 मूव पहले शुरू हुआ था, जहां कास्परोव ने इस रुक को अनप्रोटेक्टेड देखा था। ये रुक किसी के जोर पर नहीं है और सारा सीक्वेंस कास्परोव ने उसी समय कैलकुलेट कर लिया था। कास्परोव ने यहाँ अगला मूव किया g takes f7 check, forcefully Kramnik को करना पड़ा किंग टेक्स h7 और at last f takes e8 is equals to queen, और कास्परोव ने अपनी क्वीन रिक्लेम कर ली। यहाँ ब्लैक ने किया नाइट टेक्स e6। Kasparov ने अभी भी इस नाइट को नहीं लिया, उसने पहले किया bishop f5 check, king h7, queen g6 check, king f8, queen takes f6 check, king e8, और अब जाकर कास्परोव ने इस नाइट को वापस लिया बिशप टेक्स e6 करके। और फ्रेंड्स, क्रैमनिक ने इस गेम का दूसरा ब्लंडर किया। उसने मूव चला क्वीन f8 और कास्परोव का last blow bishop d7 check, और क्वीन की प्रोटेक्शन को कास्परोव ने डिफ्लेक्ट कर दिया और इस वजह से क्रैमनिक को यहाँ रिजाइन करना पड़ा। पता नहीं कास्परोव ने ये मेट कितनी देर पहले कैलकुलेट कर ली थी। तो फ्रेंड्स, होपफुली ये गेम आपको पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को सब्सक्राइब करें, और आपकी कमेंट्स का मुझे बेहद इंतज़ार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.